Welcome to Filmy Top Talks.
Bollywood के जाने माने एक्टर hrithik roshan ने बॉलीवुड को एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी हैं। hrithik roshan की कई फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर जमकर कमाई भी की है, लेकिन हम आपको उन फिल्मों के बारे में बताने वाले हैं जिनको hrithik roshan ने रिजेक्ट कर दिया था। इस लिस्ट में आमिर खान से लेकर शाहरुख खान तक की फिल्में भी शामिल हैं। तो चलिए देखते हैं। नंबर एक, रंग दे बसंती। आमिर खान की सुपरहिट फिल्म रंग दे बसंती में hrithik roshan भी नजर आने वाले थे। एक्टर को करण सिंघानिया का रोल ऑफर किया गया था, लेकिन इन्होंने इसे रिजेक्ट कर दिया था। नंबर दो, बंटी और बबली। अभिषेक बच्चन की हिट फिल्म बंटी और बबली में hrithik roshan को बंटी का किरदार ऑफर किया गया था, लेकिन एक्टर ने ऑफर को ठुकरा दिया था। नंबर तीन, मैं हूं ना। बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान की सबसे ज्यादा चर्चा में रहने वाली फिल्मों में से एक मैं हूं ना में hrithik roshan को शाहरुख खान के छोटे भाई का रोल ऑफर किया गया था, लेकिन hrithik roshan ने यह किरदार निभाने से मना कर दिया था। नंबर चार, बाहुबली। hrithik roshan को सुपरहिट फिल्म बाहुबली भी ऑफर की गई थी। खबरों की माने तो मेकर्स ने एक्टर को प्रभास का रोल ऑफर किया था, लेकिन किसी वजह से hrithik roshan ने फिल्म में काम करने से मना कर दिया था। नंबर पाँच, लगान। आमिर खान की फिल्म लगान को लोग आज भी याद करते हैं। ये फिल्म भी hrithik roshan को ऑफर हुई थी, लेकिन उन्होंने इस फिल्म में भी काम करने से मना कर दिया था।